Hello दोस्तों, welcome to your online tutorial medical education hub. तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ clotrimazole cream के बारे में। और जो ये clotrimazole cream है ये प्लेन साल्ट है, इसका प्लेन क्रीम है। ये कॉम्बिनेशन में भी आती है और कई सारे साल्ट हैं जो कि ऐड होकर आते हैं क्रीम के साथ, clotrimazole के साथ, जैसे नियोमाइसिन, बेक्लोमेथासोन, बीटामेथासोन और clotrimazole के साथ काफ़ी सारे और भी मेडिसिन हैं जो कॉम्बिनेशन में आती हैं। वो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी। और इसकी जो कॉस्ट है वो 70 से लेकर 100 रुपये तक, 150 रुपये तक की मिल जाती है। अलग अलग अल्टरनेट ब्रांड्स हैं तो कहीं पर भी मिल जाएगी। और दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना एंड वीडियो को एंड तक देखना। तो आइए मैं इसके यूजेस के बारे में बात कर लेता हूँ। तो इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो फंगल इन्फेक्शन में किया जाता है, यानी फंगल स्किन इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और फंगल इन्फेक्शन अगर स्किन पर, शरीर के हिस्से पर, जैसे टॉय में हो जाता है या फिंगर के बीच में हो जाता है या टॉय नेल के बीच में हो जाता है, या फिर कहीं पर वेजाइनल फंगल इन्फेक्शन है तो वहाँ पर भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। पर जब यूज़ तब करना है जब काफ़ी ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन बढ़ा हुआ हो, ठीक है, क्योंकि ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी फंगल है, ठीक है। तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटी फंगल है तो जो गहरा या आप कह सकते हैं जो ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन होता है उस पर ही ये काम करेगा। तो अगर आपको ये दवाई लेनी है तो आप सबसे पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें, जो डर्मेटोलॉजिस्ट होते हैं उनसे सबसे पहले कंसल्ट करें और फिर इस दवाई को लें, क्योंकि कई बार इसको साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं। मैं आपको साइड इफ़ेक्ट्स भी बता देता हूँ। जैसे अगर आप इसका मिसयूज़ या फिर कह सकते हैं कि ऐसे विदाउट डॉक्टर परमिशन लगा लें, अपने आप ही लगा लें या फिर उल्टा सीधा करके इसको लगा लें, तो इचिंग हो सकती है, रेडनेस आ सकती है, जहाँ पर आपको फंगल इन्फेक्शन हुआ वहाँ पर रिएक्शन हो सकती है, तो कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए डॉक्टर की कंसल्ट के बगैर नहीं लगानी चाहिए कोई भी क्रीम। डॉक्टर से पूछकर या कोई भी जनरल फिजिशियन हो तो उनसे ही पूछकर ये क्रीम लगाई जानी चाहिए। तो दोस्तों अगर ये सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, इंटरनल यूज़ के लिए नहीं है। कभी कभी वेजाइनल डिस्कम्फर्ट या इचिंग भी हो सकती है यूज़ करने के बाद, तो उसका ध्यान रखना और डॉक्टर से पूछ कर ही इसको लगाना। Okay, thank you.